दोस्तों साल 2010 में इनकी पहली फिल्म आई जांबाज जिगर वाले। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक हिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2010 में पवन सिंह के साथ इनकी फिल्म आई लड़ाई ल अंखिया। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक हिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2011 में दिनेश लाल यादव निरहुआ के साथ इनकी फिल्म आई दीवाना। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक हिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2011 में इनकी फिल्म आई प्यार करेला हिम्मत चाही। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक एवरेज फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2011 में इनकी फिल्म आई होतबा जवानी अब जियान ये राजाजी। दोस्तों इस फिल्म में viraj bhatt के साथ छोटू छलिया नजर आए थे और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक फ्लॉप फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2011 में फिल्म आई दुश्मनी। दोस्तों इस मूवी में viraj bhatt के साथ निरहुआ नजर आए थे और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2011 में इनकी फिल्म आई बारूद। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक फ्लॉप फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2011 में फिल्म आई पियवा बड़ा सतावेला। दोस्तों इस मूवी में Ravi Kishan के साथ viraj bhatt ने काम किया था और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2012 में इनकी फिल्म आई दिल जले। दोस्तों इस मूवी में viraj bhatt के साथ निरहुआ नजर आए थे और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2012 में viraj bhatt की फिल्म आई जान तेरे नाम। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक हिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2012 में इनकी फिल्म आई भाई जी। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक एवरेज फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2012 में इनकी फिल्म आई दाग। दोस्तों इस मूवी में viraj bhatt के साथ निरहुआ नजर आए थे और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2012 में इनकी फिल्म आई मर्द रिक्शावाला। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक हिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2012 में इनकी फिल्म आई दिल त पागल होला। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक एवरेज फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2012 में इनकी फिल्म आई मर्द टांगेवाला। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2012 में इनकी फिल्म आई जानवर। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक ब्लॉकबस्टर फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2013 में इनकी फिल्म आई आंधी तूफान। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2013 इनकी फिल्म आई मैदाने ए जंग। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक एवरेज फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2013 में इनकी फिल्म आई तू ही तो मेरी जान है राधा। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2013 में viraj bhatt की फिल्म आई लड़ब मरते दम तक। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक हिट फिल्म साबित हुई।
दोस्तों फिर साल 2013 में इनकी फिल्म आई रंग द प्यार के रंग में। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक हिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2013 में इनकी फिल्म आई खुददार। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक फ्लॉप फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2013 में इनकी फिल्म आई विराज तड़ीपार। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक हिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2014 में इनकी फिल्म आई पंचायत। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक हिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2014 में इनकी फिल्म आई कसम वर्दी के। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक सुपर हिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2014 में इनकी फिल्म आई दबंग मोर बालमा। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक फ्लॉप फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2014 में इनकी फिल्म आई ई कैसन प्रथा। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक फ्लॉप फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2014 में इनकी फिल्म आई फिर दौलत की जंग। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक हिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2014 इनकी फिल्म आई दंड भूमि। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक हिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2014 में viraj bhatt की फिल्म आई जाने मन। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक फ्लॉप फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2014 में इनकी फिल्म आई टेंडर। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक फ्लॉप फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2015 में इनकी फिल्म आई खलनायक। दोस्तों इस मूवी में viraj bhatt बहुत ही खतरनाक एक्शन करते नजर आए थे, लेकिन ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक एवरेज फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2015 में इनकी फिल्म आई गर्दा। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2015 में इनकी फिल्म आई हिम्मत वाला। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक हिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2015 में इनकी फिल्म आई लगी तो से लगन। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक एवरेज फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2015 में ही viraj bhatt की फिल्म आई जानम। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक फ्लॉप फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2015 में फिल्म आई बाज गई डंका। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2016 में इनकी फिल्म आई बागी भैले सजना हमार। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक फ्लॉप फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2016 में इनकी फिल्म आई इंतकाम। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक सुपर फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2016 में इनकी फिल्म आई हथियार। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक हिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2016 में इनकी फिल्म आई खाकी वर्दीवाला। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2016 में इनकी फिल्म आई प्यार के रंग हजार। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक हिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2016 में फिल्म आई जय मेहरारू जय ससुरारी। दोस्तों इस मूवी में viraj bhatt के साथ राकेश मिश्रा नजर आए थे और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक हिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2016 में इनकी फिल्म आई जिद्दी। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2017 में इनकी फिल्म आई त्रिशूल। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई।
दोस्तों फिर साल 2017 में इनकी फिल्म आई महाभारत। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक हिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2017 में इनकी फिल्म आई दिल है कि मानता नहीं। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक फ्लॉप फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2017 में इनकी फिल्म आई गुंडे। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2017 में इनकी फिल्म आई हिटलर। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक एवरेज फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2018 में इनकी फिल्म आई तू ही तो मेरी जान है राधा टू। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2018 में इनकी फिल्म आई जंगल राज। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक हिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2018 में इनकी फिल्म आई रानी दिलबर जानी। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक हिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2018 में इनकी फिल्म आई डॉन। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक फ्लॉप फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2018 में इनकी फिल्म आई दामिनी। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक हिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2018 में इनकी मूवी आई नायक। दोस्तों इस मूवी के बारे में कोई जानकारी नहीं मिली है। दोस्तों फिर साल 2018 में इनकी मूवी का पोस्टर आया था आक्रोश। दोस्तों इस मूवी के बारे में कोई जानकारी नहीं मिली है। दोस्तों फिर साल 2019 में इनकी फिल्म आई गुंडे टू। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक हिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2019 में इनकी फिल्म आई काबिल। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप हो गई। दोस्तों फिर साल 2021 में इनकी मूवी आई हिरिये। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक फ्लॉप फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2021 में इनकी फिल्म आई आजा ओढ़निया तान के। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक एवरेज फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2022 में इनकी फिल्म आई थी रक्तचरित। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक सेमी हिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2022 में इनकी मूवी का ट्रेलर आया था प्यार भईल हिंदुस्तान से। दोस्तों इस मूवी के बारे में कोई जानकारी नहीं मिली है। दोस्तों फिर साल 2023 में इनकी एक मूवी का ट्रेलर आया था वध। दोस्तों इस मूवी के बारे में कोई जानकारी नहीं मिली है।